जन्मत की पुकार में आपका स्वागत है द्वारका जिले की अलर्ट एएटीयस टीम ने डखायती को रोकते हुए अवैध आगनियास्तरों के साथ चार व्यक्तियों को धर्द बोचा द्वारका जिले में एंटी ओटो थेफ्ट स्क्वाड के सतर्क प्रयासों के कारण अवैध आगनियास्तरों और जिवित गोला बारूत के साथ चार व्यक्तियों को गिरफतार किया गया इस सफल ओपरेशन ने न केवल संभवित डखायती को रोका वलकी सामुदाइक बनाये रखने में कानुन प्रवर्तन के समर्पन का भी उदाहरन दिया एक सराहनी ओपरेशन में इंस्पेक्टर सहीत अधिकार्यों की एक टीम कमलेश कुमार, SI धिननजय, SI दिनेश कुमार, SI जितेंद्र, SI विजैसिह, HC रामराय, HC मनोच, HC राजेश, HC जैराम, HC मनोच, HC ह अपरेशन का उदेश जिले और पडोसी राजे में सक्रिय विबिन आपरादिक गिरोहों पर सक्रिय रुप से निगरानी रखना था टीम का ध्यान, अपराद का पता लगाने से कही आगे तक बढ़ा, इसका उदेश गहन गष्ट और जाज के माध्यम से आपरादिक को रोकना भी था, स्तानिय मुक्बीरों ने क्षेतर में प्रभुत्व स्थापित करने या अपराद करने के लिए अवैद्र, आगने आस्तर और गोला बारूद ले जाने वाले व्यक्तियों के बारे में खुफिया जानकारी प्रदान करने में महत्वा पुर्ण भुमिका निभाई, दो सितंबा 2023 को दिल्ली के बडू सराय गाउं, फिरनी रोड के पास घष्ट के दौरान AATS टीम ने बिना पंजीकरन प्लेट के मोटर साइकल पर सवार चार संदिक्द व्यक्तियों को देखा, पुझताच करने पर उनकी पहचान सुननी विशाल रवी और एक अ कामला दर्श किया, आगे की जान से पता चला कि ये लोग बडू सराय के किसी बोला के निर्देश पर काम कर रहे थे, उनकी योजना एक स्थानिय किराने की दुकान में नकदी, डक्याती को अंजाम देने की थी, और इस आपरादिक प्रयास के लिए बोलाने अवैद आगन अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो किरिप्या चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें, तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ, नमस्कार.